तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक और नए वीडियो में। और आज आपके सामने है 2023 की new Hero Splendor plus Xtec. Total तीन कलर ऑप्शन के साथ ये बाइक आती है। अभी जो इसकी एक SHOWROOM कीमत निकल के आ रही है वो है सतहत्तर हज़ार सात सौ पैंतालीस रुपीज़ और ऑन रोड कीमत है तिरानवे हज़ार एक सौ अंठावन रुपीज़। RADHA HARI AUTOMOBILES BAKHRI MUZAFFARPUR स्थित SHOWROOM में। दोस्तों आज के इस वीडियो में जानेंगे इस बाइक में आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, Mileage कितनी मिलती है, क्या क्या Specification है, ये सारी जानकारी मैं देने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके फ्रंट से। तो इसके वाइजर पे आप देख सकते हो ब्लू कलर का आपको स्टिकर वर्क मिल जाता है और साइड में यहाँ पे आप हीरो स्प्लेंडर प्लस की स्टिकर वर्क देख सकते हो और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको डीआरएल देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों साइड में यहाँ पे आपको कोई भी ग्राफिक के वर्क देखने को नहीं मिलते हैं। हेडलैम्प सेटअप की बात करें तो यहाँ पे आपको multi reflector halogen headlamp setup मिल जाता है लो बीम और हाई बीम के साथ। बाकी अगर साइड में चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो हेलोजन बल्ब पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि थोड़े से फ्लेक्सिबल दिए गए हैं। सामने से यहाँ पे आप देख सकते हो नंबर प्लेट लगाने की जगह मिल जाती है और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको ग्लॉसी ब्लैक कलर का फाइबर बॉडी का फ्रंट वाला मडगार्ड मिलता है जिसके दोनों ओर आप रिफ्लेक्टर देख सकते हो। फ्रंट वाले अगर सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आपको telescopic hydraulic shock absorber type के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं ब्लैक कलर के। और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको अस्सी सौ अठारह का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है अठारह इंचेस के ब्लैक कलर के अलॉय के साथ। और दोस्तों अगर इसके सेफ्टी की बात करें तो इस बाइक में आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाती है, मतलब कि दोनों ब्रेक एक साथ काम करती है। और इसके फ्रंट में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिलता है। बाकी दोस्तों यहाँ से आप इस बाइक का पूरा राइट साइड का प्रोफाइल देख सकते हो। 112 केजी की इस बाइक में आपको कर्व वेट मिल जाती है। फ्यूल टैंक की ओर चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री डी में आपको हीरो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है क्रोम के फिनिश के साथ। और इसके साथ साथ यहाँ भी आपको ब्लू कलर के ग्राफिक के वर्क देखने को मिल जाते हैं। 9.6 लीटर की आपको कैपेसिटी मिल जाती है, फुल मेटल बॉडी आपको मिल जाता है। और इसके साथ साथ यहाँ पे आप फ्यूल टैंक कैप पे देख सकते हो आपको हीरो के कस्टमर केयर की नंबर मिल जाती है और यहाँ पे आपको लॉकर देखने को मिल जाता है। और आगे की ओर चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्रोम के फिनिश के साथ आपको हैंडल बार मिलता है, इसमें आपको कोई भी चेंज नहीं मिलते हैं। की पॉइंट देख सकते हो और साइड में यहाँ पे आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिलता है जैसा कि आप सभी बाइकों में मिल जाता है। और फुल्ली डिजिटल टाइप के यहाँ पे आपको मीटर कंसोल मिल जाते हैं जिसके साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो लो फ्यूल इंडिकेटर मिलता है, गियर न्यूट्रल की वार्निंग, आई थ्री एस की इंडिकेशन मिल जाती है, चेक इंजन की लाइट, हेडलाइट की वार्निंग मिल जाती है, टर्न सिग्नल इंडिकेटर की वार्निंग और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको साइड स्टैंड की वार्निंग मिल जाती है। और डिजिटली शो हो जाता है स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, टेकोमीटर देख सकते हो, ट्रिप मीटर मिल जाता है, फ्यूल गज देखने को मिल जाता है, रियल टाइम Mileage आपको इस बाइक में देखने को मिल जाती है। बाकी दोस्तों इस बाइक में अब आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जैसे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जिसके अंदर आप कॉल अलर्ट, एसएमएस अलर्ट जैसे आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों अगर इसके लेफ्ट हैंडल पे चले तो यहाँ पे आपको स्विचेज में कोई चेंजेस नहीं मिलते, अपर डिपर, टर्न इंडिकेटर और यहाँ पे आप हॉर्न की स्विच देख सकते हो।
वारंट आपको इस बाइक में नहीं मिलते हैं। दूसरी ओर चलें तो यहाँ पे आप ब्लू कलर की I three S की स्विच देख सकते हो। नीचे आपको रेड कलर का सेल्फ स्टार्ट का स्विच मिलता है। इस बाइक की अगर सीट कंफर्ट की बात करें तो पहले से अच्छी हो गई है। कुशन काफ़ी सॉफ्ट आपको मिल जाती है पिलियन और राइडर दोनों के लिए। ड्यूअल टोन कलर मिल जाता है रेड कलर का। यहाँ पे आप थ्रेड का वर्क देख सकते हो। सात सौ पचासी एम एम की आपको सीट हाइट मिल जाती है। बाकी दोस्तों अगर सीट काउल की ओर चले तो यहाँ पे आप इस बाइक का सीट काउल देख सकते हो, ग्लॉसी ब्लैक कलर का मिल जाता है। यहाँ पे आपको I three S की स्टिकर वर्क मिल जाती है और इसके साथ साथ साइड बॉडी पैनल पे यहाँ पे आप देख सकते हो स्प्लेंडर प्लस की आपको थ्री डी में ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है सिल्वर कलर फिनिश के साथ। नीचे यहाँ पे आपको एक्सटेक की स्टिकर वर्क मिलती है। यहाँ भी आपको ब्लू कलर के काफ़ी शानदार ग्राफिक के यूज मिल जाते हैं। पावर स्टार्ट की स्टिकर वर्क मिलती है। प्रोग्रामिंग एफ आई की बैजिंग देख सकते हो। यहाँ पे आपको लॉकर मिल जाता है। किक लीवर यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको राइडर के एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं। ब्रेक पैड देख सकते हो। इंजन पे आप देख सकते हो हीरो की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। इसके साथ साथ कैटेलिटिक कन्वर्टर यहाँ पे आप देख सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे आप स्पार्क प्लग देख सकते हो। इंजन ऑयल कैप यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। एक सौ पैंसठ एम एम की आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। इंजन और पावर की बात करें तो इस बाइक में आपको संतानवे दशमलव दो सीसी का air cool four stroke single cylinder fuel injection engine मिलता है। ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है आठ दशमलव जीरो दो पी एस का आठ हज़ार आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है आठ दशमलव जीरो पाँच एन एम का छः हज़ार आर पी एम पे। फोर स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। माइलेज की बात करें तो पैंसठ से सत्तर के एम पी एल की ये बाइक आसानी से माइलेज निकाल करके दे देगी। Top Speed आपको पंचानवे किलोमीटर पर आवर का मिल जाता है। बाकी दोस्तों अगर इसके पीछे की ओर चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो पिलियन का यहाँ पे आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। इसके साथ साथ इसके एग्जॉस्ट के ऊपर काफ़ी शानदार यहाँ पे आपको मेटल का मफलर गार्ड मिल जाता है क्रोम के फिनिश के साथ। रेयर वाले सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आपको five step adjustable hydraulic shock absorber type के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं। और इसके साथ साथ इसके रेयर में आपको अस्सी सौ अठारह का आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है, अठारह इंचेस के ब्लैक कलर के अलॉय के साथ। और 130 एम एम की आपको ड्रम ब्रेक मिल जाती है। इस बाइक में आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है। बाकी दोस्तों यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाता है। टेल लाइट के ऊपर यहाँ पे आपको हीरो की स्टिकर वर्क मिलती है, हेलोजन बल्ब का आपको टेल लाइट मिलता है। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको हेलोजन बल्ब के टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि थोड़े से फ्लेक्सिबल दिए गए हैं। नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो, नीचे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है। दूसरी ओर चलें तो इस साइड से भी आपको सीट काउल पे I three S की स्टिकर वर्क मिल जाती है। लेडी पिलियन के सेफ्टी के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो लेडी पिलियन का साड़ी गार्ड मिल जाता है। और दोस्तों सबसे अच्छी बात इस बाइक में आपको लोहे की चैन सेट की कवरिंग मिल जाती है। पिलियन का यहाँ पे आप एडजस्टेबल फुटेज देख सकते हो, फोर स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। राइडर का यहाँ पे आपको एडजस्टेबल फुटेस्ट मिलता है। इंजन पे आप हीरो की ब्रांडिंग देख सकते हो।
साइड स्टैंड कट ऑफ जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। और इस साइड से भी आपको साइड बॉडी पैनल पे splendor plus xtec की आप बैजिंग को देख सकते हो। और दोस्तों यहाँ से आप इस बाइक का मेन स्टैंड को देख सकते हो, पावर स्टार्ट प्रोग्रामिंग एफआई की आपको बैजिंग मिल जाती है। इसके साथ साथ इस साइड से भी आपको हीरो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है थ्री डी में क्रोम के फिनिश के साथ। चलिए दोस्तों फाइनली बात करें इस बाइक की प्राइसिंग की, तो इसकी एक SHOWROOM कीमत है सतहत्तर हज़ार सात सौ पैंतालीस रुपीज़ और ऑन रोड कीमत है तिरानवे हज़ार एक सौ अंठानवे रुपीज़। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है RADHA HARI AUTOMOBILES, DARBHANGA ROAD, SIPAHPUR, BAKHRI, MUZAFFARPUR स्थित SHOWROOM में। इस SHOWROOM में आप विजिट कर सकते हो, हीरो के किसी भी बाइक या स्कूटी का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। SHOWROOM की सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दोस्तों अगर आप भी अपनी सिटी की On Road Price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बाइकर्स पॉइंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much.